जय हिंद सभी को, वंदे मातरम। क्या हाल चाल भाई? आ चुकी है bihar ग्राम पंचायत में आ गई है लेखपाल IT सहायक की भर्ती और 6570। पर याद रखना ये वीडियो सिर्फ उनके लिए है जो सिलेक्शन लेना चाहते हैं। पूरी जानकारी दूंगा। आप आए हैं मालवीय क्लासेस पर, आपको पूरी जानकारी दूंगा, क्या Salary होती है, क्या एज लिमिट होगा, Syllabus क्या है, आपको कहीं नहीं मिलेगा, सब कुछ यहां पर बताऊंगा आपको। अब ध्यान से सुनिएगा एक एक बातें। देखिए हमारे पास एक अभी शॉर्ट नोटिस आया हुआ है जिसमें हमें बता दिया गया है कि 6570 वैकेंसी है। आपकी क्या जॉब प्रोफाइल होने वाली है, आपका क्या आपसे एज लिमिट मांगा गया है, क्या आपको यहां पर भी छूट मिलती है, सारी बातें बताऊंगा, ध्यान से सुनिएगा। देखिए सबसे पहले इस वैकेंसी के बारे में बात करते हैं। हमारा ये शॉर्ट नोटिस आया है जिसमें इन्होंने लिखा गया है, जिसमें साफ साफ शब्दों में लिखा गया है कि टोटल यहां पर जो हमारी पोस्ट दी गई है वो यहां पर हमारी कितनी है भैया, 6570 टोटल पोस्ट दी गई है, जिसमें मेल के लिए 4270 पोस्ट है और फीमेल के लिए 2300 टोटल यहां पर पोस्ट दी गई है। अब देखिएगा इस नोटिस के माध्यम से इन्होंने सारी बातें बता दी गई हैं कि एग्जाम किस मूड में होगा, कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा। अब एक एक बातें जान लें। ये वीडियो सिर्फ उनके लिए जो सिलेक्शन लेना चाहते हैं, Syllabus को भी डिस्कस करूंगा, सब कुछ बताऊंगा, पर बिल्कुल ध्यान से एक एक बातों को ध्यान से समझिएगा, ठीक है। आइएगा, आपके पास बहुत बड़ा मौका है। पहले इस वैकेंसी के बारे में बात कर लेते हैं। देखिए ये हमारी bihar में, ये हमारी bihar में लेखपाल के लिए नई वैकेंसी है। इस वैकेंसी के बारे में थोड़ा सा मैं आपको हिंट दे देता हूं, थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। देखिए bihar lekhpal IT सहायक के लिए जो वैकेंसी है, ये इसका थोड़ा सा बता देता हूं ये वैकेंसी क्यों आई है। देखिए bihar ग्राम पंचायत में जो लेखपाल IT, lekhpal IT और सहायक भर्ती जो दी गई है, देखिए क्या था कि जो bihar में जो लेखपाल के पद पे वैकेंसीज खाली हैं बिल्कुल, ठीक है, यानी कि हमारा जो डाटा है वो कलेक्ट कौन करेगा, क्या चीज है, तो वो विभाग बिल्कुल खाली है। समझ में आया ना, वो विभाग खाली पड़ा है। तो bihar, bihar सरकार चाह रही है कि उस पद पर भी एक लेखपाल की वैकेंसी, यानी ऐसे ही कुछ सहायक हो जो कि यानी अकाउंटेंट के रूप में इसका पद है ये, जहां पर आपको जॉब मिलेगी। और इसमें अभी तक तो आ, क्या बोलते हैं, संविदा पर लोग बैठा रखे थे, जहां पर भी उनको बता दिया कि जो संविदा पर लोग बैठे थे उनकी भी Salary बढ़ाकर 20,000 कर दी जाएगी। अब सबसे बड़ी बात बिल्कुल ध्यान सुनिएगा, लेखपाल के पद पर अगर आप वहां पर जाएंगे तो उनका, उन्होंने जो उन्होंने बताया कि वहां पर जो कागजों का कार्यवाही, कौन कितना कहां खर्च हो रहा है, कहां पर कितनी जमीन है, क्या हो रहा है, पूरा डाटा कलेक्ट करना आपका काम होगा वहां पे। अब बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा, एक एक चीजें बताऊंगा आप सभी के लिए। तो सबसे पहले मित्र आप एक बार ध्यान रखिएगा, जो bihar lekhpal IT सहायक की आप यहां पर तैयारी करेंगे तो मैंने कहा वैकेंसीज जो टोटल है 6570 है, जिसमें मेल की 4270 है और फीमेल की तेईस सौ, और इनको भी कैटेगरी वाइज बांटा गया है। तो आप जनरल से हैं, ओबीसी, एससी, एसटी, कहां पंचायतों के लेखों और संबंधित दस्तावेजों को सही प्रकार से रख रखाव करने के साथ योजनाओं पर खर्च होने वाली राशि का पूरा हिसाब रखना होगा। यानी कि आपके जिस पंचायत में आप हो, जिस पंचायती क्षेत्र में हो, वहां क्या, किस गांव में क्या है, कितनी जमीनें हैं, क्या चीज है, पूरा सबका पूरा वो कितना खर्चा हो रहा है, क्या चीजें। तो इन्होंने बोला है कि हर दस्तावेज की आपके पास डिटेल होनी चाहिए, सही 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 तरीके से रख रखाव होना चाहिए और कितना कहां पर खर्च हो रहा है, क्या हो रहा है, उसका पूरा हिसाब रखना ये आपका होगा। तो अकाउंटेंट के पोस्ट जैसी आप वहां पर जा रहे हैं और राखी राशि जो है वो खर्च होने के बाद उपयोगिता प्रमाण पत्र भेजने में भी इनकी महत्वपूर्ण जिम्मेदारी होगी, ठीक है ना। तो मतलब हर तरीके का डाटा कलेक्ट करके आपको रखना होगा, ये आपका वहां पर कार्य रहने वाला है साथी। अब हम बात कर रहे हैं कि जो हमारे bihar के पद पर हम जा रहे हैं तो इस लेखपाल में हम किस किस पोस्ट में, अब देखिएगा जो आपकी वैकेंसी है उसमें से जनरल वाले जो बच्चे हैं, ध्यान रखिएगा जनरल के लिए स्पेशल जो पोस्ट है वो सोलह सौ तिरालीस है, ईडब्ल्यूएस के लिए छह सौ सत्तावन पोस्ट दी गई है, एससी के लिए तेरह सौ तेरह पोस्ट है, एससी के लिए एक सौ इकतीस, ईबीसी के लिए आपकी सोलह सौ तिरालीस और बीसी के लिए ग्यारह सौ तिरासी टोटल यहां पर पोस्ट दी गई है। अब सभी बच्चे बिल्कुल ध्यान से समझिएगा, जो भी बच्चे इस प्रकार अपना फॉर्म भरेंगे उनको एक बात का और ध्यान रखना है, आपकी एज लिमिट के बारे में अभी वहां पर कोई चर्चा नहीं है, पर स्नातक आप होने चाहिए। इस हिसाब से आप देखिए, अगर आप बीकॉम कर रहे हैं, आप स्नातक हैं, तो हमेशा याद रखिएगा ये स्नातक के लिए हमारी जो होगी 21 प्लस होती है। तो मिनिमम जो होती है मित्र क्या होती है, मिनिमम आपकी जो होती है, देखो यहां पर साफ साफ लिखा गया है कि कैटेगरी वाइज आयु सीमा होगी, ठीक है, और आयु सीमा में रिजर्वेशन तथा अन्य प्रकार की जानकारी हम यहां पर जल्दी अपडेट कर रहे हैं। यानी कि जो हमारा लेखपाल का भी शॉर्ट मेथड, शॉर्ट जो नोटिस आया है, इसमें एज के बारे में नहीं बताया गया है, एज के बारे में कोई भी वहां पर डाटा नहीं है, पर मैं आपको फिर भी बता देता हूं, याद रखना जो मिनिमम होगी आपकी एज, मिनिमम आपकी 21 होगी, ठीक है, और मैक्सिमम, मैक्सिमम अगर मानी जाए तो 40 आपकी लेके 40 42, या मैं कहता हूं नॉर्मल अगर आपकी 37 भी होती है, देखो इतनी तो होगी कम से कम 37 भी होती है, तो आप देखिएगा अगर आप ओबीसी हैं, ओबीसी हैं तो आपको 3 साल का रिलैक्सेशन मिलेगा, ठीक है। आप एससी एसटी हैं, एससी एसटी से हैं तो आपको 5 साल का रिलैक्सेशन देखने को मिलेगा। तो अपने हिसाब से आप तैयारी में जुड़ जाएं, कोई दिक्कत वाली बात यहां पर नहीं होने वाली है आप सबके लिए, ठीक है। अब सिलेक्शन प्रोसेस की बात ध्यान रखिएगा। सिलेक्शन प्रोसेस तो bihar lekhpal के लिए जो हमारा सिलेक्शन प्रोसेस, सबसे पहले कंप्यूटर बेस्ड रिटन एग्जाम होगा और उसके बाद इंटरव्यू होगा, ठीक है। पहले रिटन एग्जाम, ठीक है, पहले आपका एग्जाम होगा, ठीक है, कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा भाई, रिटन एग्जाम बोल रहा हूँ, ठीक है, और उसके बाद इंटरव्यू। ये ऐसा लिखा गया है इसमें, ठीक है, कहीं पर दिया गया है, पर अभी इसके लिए कोई जानकारी नहीं है, ठीक है, कि लेखपाल में कैसे क्या होता है, ठीक है। अब सबसे बड़ी बात ये आती है सर, अब हम तैयारी करने जा रहे हैं, हम क्या करने जा रहे हैं, अब हम तैयारी करने जा रहे हैं, अब किस प्रकार से तैयारी करें कि हमारा सिलेक्शन सुनिश्चित हो सके, ठीक है, हमारा सिलेक्शन सुनिश्चित हो सके। तो इसके लिए आपको एक काम करना होगा। देखिए पिछली आप पहले की तरह बताऊं तो यहां पर जो आपका Syllabus होता है बच्चा, Syllabus में आपका एक तो होता है मैथ, क्या होता है, मैथ होता है, मैथ होता है, रीजनिंग होता है, रीजनिंग होता है, आपका जीके होता है, जीके जीएस होता है, ठीक है, और आपका हिंदी। ये तो आपके सब्जेक्ट हैं ही। आप देखिए, आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी करते हैं तो ये मेन जो होते हैं वो हर एग्जाम में आपको मैथ देखने को मिलेगा, रीजनिंग भी, जीके जीएस, हिंदी जैसे मान लीजिए आपका यूपी पुलिस का एग्जाम होता है उसमें जैसे आती है, तो इस प्रकार से ये हिंदी भी इसमें आएगी। पर इसमें एक चीज और बढ़ जाती है, वो क्या है, कॉमर्स है। वो क्या बढ़ जाता है, कॉमर्स और बढ़ जाता है। और इस बार क्या होगा ये अभी क्लियर नहीं है। मैंने क्या बोला, Syllabus बिल्कुल क्लियर नहीं है, पर यहां जो देखा जा रहा है अकाउंट की बात है, अकाउंटेंट के पद पे जाएंगे तो भाई कॉमर्स तो जरूर वहां पर होगी, ये तो बिल्कुल फैक्ट है। तो आपको अभी देखिए क्या आता है, अभी जो नोटिस दोबारा आएगा उसमें क्या दिया जाएगा, पर मेरी उम्मीद है कि अपना इतना काम करते रहें, पढ़ाई पर ध्यान रखें, ठीक है, जैसे भी आपके लिए हो सकता है मैं वीडियो बनाऊंगा जो भी नोटिस आता है, ठीक है। तो सभी को प्रणाम, उम्मीद करता हूं जानकारी अच्छी लगी होगी। चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना अगली अपडेट के लिए, और रेगुलर सेशन आपकी पूरी तैयारी हम यहीं पर करा देंगे, आप बिल्कुल परेशान मत होइएगा, ठीक है। और सभी को नमस्कार, सभी को धन्यवाद। अभी चैनल सब्सक्राइब करें जिससे अगला नोटिफिकेशन आपको समय अनुसार मिल भी सके। Thank you.